हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रही होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं, उनकी फीलिंग्स क्या है आपके लिए, उनका ट्रू इंटेंशन क्या है, उनका मूड क्या है और वो क्या एक्शन लेना चाहते हैं आपकी तरफ। तो पहले देखती हूँ उनका मैसेज जो आपसे कहना चाहते हैं, उनका सोल, उनका माइंड, उनका स्पिरिट आपसे क्या कुछ कहना चाहता है, यानी कि उनकी रूह, उनकी अंतरात्मा आपसे क्या कुछ कहना चाहती है। तो चलिए पहले मैसेज से देखती हूँ कि आपके पार्टनर की <clears throat> एनर्जी के साथ साथ उनका मैसेज क्या है आपके लिए। ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स हो जाए और इंटेंशन सही रखें, अपने पर्सन के बारे में सोचना है, कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं। <clears throat> एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर के दिव्य शक्ति गाइड करें। हे कृष्ण गोविंद, श्री राधे श्री राधे, जय महाकाल, जय बाबा बजरंगबली, जय श्री राम सीताराम, जय हनुमान, जय शनिदेव, जय महाकाल, हर हर महादेव, जय शनिदेव, जय शनिदेव, जय महाकाल। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करें, earth mother fairy mother guide करें। Archangel Michael, thank you so much. All archangels, guardian angel, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा, दिव्य शक्ति, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. क्या है मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स, उनका मैसेज मेरे व्यूवर्स के लिए। एंजल्स, ओ माय गॉड, इतने सारे कार्ड्स आ गए हैं। थर्ड पार्टी पहला कार्ड आया बाबू, देख लो थर्ड पार्टी की एनर्जी है। Ego, <clears throat> you are perfect, don't ignore me. ओहो क्या बात है भाई, आजकल मेरे व्यूवर्स ने तो अपने आप को बैलेंस करके रखना है। मैंने पता है यहाँ पे डोंट इग्नोर मी बार बार लगातार आ रहा है, यानी आप अपनी एनर्जी को अपने रिस्पेक्ट कर रहे हो, अपनी एनर्जी को फील कर रहे हो कि मुझे अपने आप को हील करने की ज़रूरत है, गाइड करने की ज़रूरत है, सेल्फ लव करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आ गया है you perfect, don't ignore me, ego, third party. और यहाँ पे आ गया काश तुम जोर से गले लगाकर कह दो मैं तो पागल, सिर्फ मैं तुम्हारा हूँ, क्योंकि डोंट इग्नोर मी। वाह, हम्म, बहुत हो चुका। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, क्या मैसेज देना चाहते हैं। चाहत बढ़ रही है, अब देखो क्या चाहत बढ़ रही है। हम्म, एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। गिव मी अ चांस, देख लीजिए। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। Celebration, hmm, fear, okay, promise, trust, I want you and I need you. अच्छा जी, stress and decision, you are my soulmate. क्या बात है। कास्ट इश्यू, कर्मा, रोमांस, देख सकते हो ये card. I want to touch you, hug you, I want you and I need you. <laughs> सही है, मतलब कि <clears throat> अभी आपके पार्टनर लगाने वाले हैं बटर, ठीक है, उनको ज़रूरत हो रही है आपके, आपके प्यार की, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स ब्लेसिंग्स आ रही है और बहुत सारे व्यूअर्स आपको गाइडेंस दी जा रही है कि आप लोग चैरिटी करें, ठीक है। जैसे आप कर्म करोगे वैसा आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये है शनि प्रधान, कर्म प्रधान, और ये है 24, तो यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे ये दे दो जो भी व्यूअर्स हैं यहाँ पे ये साल आप जितने अच्छे कर्म करें, हार्ड वर्क करें, मेहनत करें और हमेशा अच्छी चीज़ सोचें, अच्छी चीज़ करें, जिससे आपके कर्मों का फल जरूर मिलेगा, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स ब्लेसिंग्स आ रही है। लॉ ऑफ कर्मा, जिसने जैसा किया है, जिसकी जैसी एनर्जी है, वो ऐसे वैसे अपने पार्टनर की एनर्जी अट्रैक्ट कर रहे हैं। लॉ ऑफ कर्मा ये भी कहता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहली एनर्जी में ही थर्ड पार्टी आ गई है बाबू, ठीक है। हम्म, तो सेलिब्रेशन भी है, लेकिन मेरे बहुत सारे व्यूअर्स जी मस्त, आपने तो इनके ईगो पर ना कहीं ना कहीं टावर तो जरूर लाया है। आपने खुद को कंट्रोल कर कर इनके ईगो पर टावर जरूर लाया है, लेकिन ये रस्सी है, समझ गए? रस्सी जो होती है, क्या बोला जाता है रस्सी, जो क्या बोलते हो, जल जाती है बट ऐठन नहीं जाता है। देखिए इस वक्त ईगो है, ऐसा मैंने, ये डर है, ईगो जो डर है, लेकिन इस वक्त चाहत भी भरपूर है, इमोशंस भी काफ़ी है, चाहत अट्रैक्शन भी काफ़ी है। मन यहाँ पे व्याकुल है आपके पर्सन का, ठीक है। कोई डायरेक्शन नहीं मिल रहा तो भैया कोई ना कोई बहाना तो ढूंढेंगे ही ना। तो यहाँ पे प्यार वाली भी एनर्जी है, ठीक है। <clears throat> और यहाँ पे एक चैनल सॉन्ग आ रहा है, ठीक है, चैनल सॉन्ग है जो उनके ये गाना आप सुन सकते हो, ठीक है। तुम ही हो मंजिल माय लव, अचानक तुम पे प्यार आया। मुझे पूरा गाना नहीं आ रहा, ये टोन मुझे याद आ रहे हैं। तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, आपका हम्म, तुमको देखा प्यार आ गया, आवाज दो माय लव, या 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 जस्ट लाइक ये गाना है। हम्म, ये आपकी आवाज़ सुनना चाहते हैं, आप उन्हें आवाज़ दो, राइट। तो यहाँ पे ये गाना आ रहा है कि तुम ही हो मंजिल मायरा, बीती हुई रुतों की यादें। गाना आप सुन लेना, ये गाना आप सुन लेना, गूगल पर सर्च कर लेना, तुम ही हो मंजिल माय लव, ठीक है। तुमको देखा प्यार आ गया, आवाज़ देता हूँ माय लव। तो आपके पार्टनर की थोड़ा सा मैं रोमांस वाली एनर्जी देख पा रही हूँ, ठीक है। इस वक्त आपके पार्टनर रोमांस एनर्जी में, उनका मूड है आपके साथ प्यार करना, ठीक है। तो ये वाली एनर्जी दिख रही है। देखिए यहाँ पे थर्ड पार्टी हो सकता है, थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच में जरूर आ रहे हैं या आ रही हैं, जो भी हो थर्ड पार्टी। लेकिन इस पर्सन के अंदर फियर है बाबू आपको लेकर, ठीक है, क्योंकि सोच काफ़ी रहे हैं, इन्होंने आपको हट किया है। यहाँ पे ट्रस्ट इशू, जहाँ ट्रस्ट आया हंड्रेड परसेंट कि आप लोग में गलत फहमियाँ काफ़ी हुई है। आपके विश्वास को इन्होंने निचोड़ा है, तोड़ा है, आपको ब्रोकन हार्ट की एनर्जी में डाला है। इन्होंने वादा भी किया और ये आगे जाकर जब आ उनको वादा निभाने की समय आई, जो भी हुआ वीवर जी, तो ये मुकर गए या फिर आपको ब्लॉक कर दिया या आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर लिया या इन्होंने थर्ड पार्टी को चुना, ठीक है। अब इस पर्सन के अंदर है कि वो आपके लिए प्यार, चाहत सब कुछ फील कर रहे हैं, बहुत स्ट्रांग यहाँ पे एक कनेक्शन फील कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जी है। लेकिन थोड़ा सा परेशान इसलिए है ना कि एक तो कास्ट इश्यू आ रहा है और दूसरी एनर्जी में स्ट्रेस और डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, स्ट्रेस ले रहे हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि मैं तुम्हें क्या जवाब दूं, तो आपके पुरानी यादों में खोए हैं, ठीक है। हम्म, तो ये सोच भी रहे हैं और डर भी रहे हैं वीवर जी, और परेशान थोड़ा है स्ट्रेस और डिसीजन की एनर्जी, क्योंकि फैमिली इशू हो सकती है जहाँ पे कास्ट इशू हो सकती है या थर्ड पार्टी इशू हो सकती है, जो करेंट पार्टनर या टॉक्सिक रिलेशनशिप में ये हो सकते हैं, ठीक है। हो सकता है कि थर्ड पार्टी में और आपके पार्टनर में ईगो आ रहा है या उन लोगों में कुछ ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, ये डर वहां से भी है। देखिए कुछ कुछ थर्ड पार्टी ऐसे होते हैं ना कि आपके पार्टनर डरते हैं कि आपको वो अपमान ना करें। अपमान मीन्स होता है ना कि थर्ड पार्टी कभी-कभी इतने नीच हरकत पे उतर जाते ही उतर जाती है कि वो नहीं सोचता कि किसी की इज्जत क्या होती है। आपने उनके लिए कुछ भी किया हो वो मायने नहीं रखता, लेकिन कुछ कुछ थर्ड पार्टी इतने नीच हरकत करते हैं कि मुझे दिखता है कि आपको किसी हद तक नीचा गिरा सकता है या गिरा सकती है।
लेकिन पार्टनर से फाइट कर सकता है या कर सकती है, लेकिन अपने पार्टनर को बदनाम नहीं कर सकता, नहीं कर सकती। अगर ये मैरिड है या फिर इनका किसी और के साथ रिलेशनशिप है या कमिटेड है, ये जो भी हो, अगर ये मैरिड है, कार्मिक से डील कर या फिर जो भी हो, जैसे भी हो व्यूअर्स जी, अगर ऐसा या फिर कोई इनके लाइफ में थर्ड पार्टी है, ये पेरेंट्स की बात नहीं कर रही हूँ, कुछ के लिए पेरेंट्स हो सकते हैं जो कि हो सकता है कि बहुत तरह के इंसान होते हैं बाबू, दुनिया में काउंट करना मुश्किल है, ठीक है। तो ये थर्ड पार्टी जो भी है ना, वो ईगोइस्टिक हो सकती है, मतलबी हो सकती है, ये हो सकता है या हो सकती है, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं ये पर्सन अगर आपसे डिस्टेंस मेंटेन करते हैं ना, जो मुझे चैनल मैसेज भी आ रहा है कि ये थर्ड पार्टी है ना, आपको कहीं ना कहीं तोड़ने की, बदनाम करने की, नीचा दिखाने की हर कोशिश करता या करती है। लेकिन कहीं ना कहीं आपके पार्टनर से फाइट झगड़े सब कुछ करते हैं, लेकिन उनकी बदनामी ना हो, ठीक है, उनकी बदनामी ना हो, लेकिन आपकी बदनामी हो, आपका अपमान हो। भाई शनिदेव कृपा करें, ऐसे ऐसे मैं सजा नहीं देना चाहती हूँ, कर्म जो लिखते हैं ना उनको मैं गाइड करना चाहती हूँ। भैया हर इंसान के लिए लोग ऐसा क्यों सोचते हैं, ठीक है, जबकि मेरे व्यूअर्स की एनर्जी एकदम परफेक्ट होगी कि आपने जो दिया है वो रिटर्न कभी कोई आपको नहीं दे सकता, ठीक है, चाहे आपके पार्टनर हो, थर्ड पार्टी हो, जो समय गया, जो बीत गया, लेकिन ये थर्ड पार्टी की एनर्जी ऐसी है कि बहुत ईगोइस्टिक, बहुत चालाक, बहुत चतुर है ये, ठीक है। और आपके पार्टनर के मन में कभी-कभी डर भी होता है, फियर भी होता है कि वो आपको किसी तरह बदनाम ना कर दे, आपको अपमान ना कर दे। तो ये लोमड़ी टाइप की है थर्ड पार्टी, चतुर चालाक है, लेकिन उसे भी चैन नहीं है, चाहे वो पैसे के लिए मरता हो या मरती हो या दिखावा करता हो या करती हो, जो भी हो थर्ड पार्टी, लेकिन अपनी जिंदगी में भी आग लगाकर वो रख रहा है या रख रही है, जो भी हो। इससे क्या हो रहा है, आपके पार्टनर भी परेशान हो रहे हैं, ये पेरेंट्स भी हो सकते हैं, ठीक है, ये पेरेंट्स भी हो सकते हैं जो आपके खिलाफ हैं। तो इस तरह की बदनामी करने से क्या फायदा। तो आपके पार्टनर के मन में थर्ड पार्टी से रिलेटेड भी फियर है, डर है। पहले तो आपके खोने का डर है, दूर जाने का डर है, ठीक है। और यहाँ पे इनके फियर जो आप, जो इनके मन में फियर है ना, जो ईगो को तोड़ रहा है, ठीक है, इनके ईगो को निचोड़ रहा है, क्रश कर रहा है, है ना। तो ये चीज यहाँ पे दिख रही है क्योंकि उसके नीचे डोंट इग्नोर मी आई है। लेकिन यहाँ थर्ड पार्टी से बहुत सारी बार चैनल मैसेज आ रहा है कि कुछ थर्ड पार्टी यहाँ पे ऐसे भी हैं जो आपको पूरी तरह नीचा गिराने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, आपके खिलाफ कुछ ना कुछ दिमाग में लगा रहे हैं। तब ये पर्सन को कभी-कभी डर लगता है कि वो आपको, मतलब आप जितना उनको रिस्पेक्ट किए हो, जितना उनके लिए किए, उनकी फैमिली थर्ड पार्टी के लिए भी आप कर सकते हो, किए भी हो, लेकिन इस पर्सन के मन में एक शर्म हया तो है, ये आपने किया है, ठीक है? तो इस पर्सन को थर्ड पार्टी से कुछ डर भी है आपको लेकर, और ये पर्सन काफी स्ट्रेस लगता है कि मतलब प्यार तो बहुत करते हैं लेकिन आपके लिए कुछ कर क्यों नहीं पा रहे हैं, करना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि आप दोनों मिलो, बातचीत करो, दोस्त दो अच्छे दोस्त बन सकते हो, आगे की एनर्जी देखी जाएगी। कहने का मतलब आने वाले टाइम में देखा जाएगा कि मुझे क्या डिसीजन लेना है, अभी का अभी उन्हें आपकी जरूरत है, अभी इस वक्त उन्हें सपोर्ट चाहिए। तो कुछ व्यूअर्स आपको थर्ड पार्टी से बचना है, वह बहुत कुछ कर सकता है, बहुत कुछ कर सकती है, क्योंकि ये थर्ड पार्टी की एनर्जी ईगोइस्टिक हो सकती है। मतलब होता है ना कि किसी हद तक जाना, ब्लेम करना, सोसाइटी, समाज, फ्रेंड सर्किल, कोलीग, ऑफिस, चाहे फैमिली मेंबर से, रिलेटिव से, आसपास आपके फ्रेंड से, उनके फ्रेंड से, किसी भी तरह से ये थर्ड पार्टी मुझे अच्छा दिखाई नहीं दे रही है। ये बिल्कुल लोमड़ी वाला काम कर रहा है या कर रही है, बहुत चतुर है, इसको सिर्फ अपने इमेज, सोसाइटी और पैसे से मतलब है, और ईगोइस्टिक भी है, दिल के साफ बिल्कुल नहीं है। ठीक है, ये दिल के साफ बिल्कुल नहीं है, दिल की साफ साफ बिल्कुल नहीं है, जो भी हो, मेल हो फीमेल हो, ये कहीं ना कहीं आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी से डरते हैं। वो डरते इसलिए हैं कि चाहते तो आपको बहुत कुछ हैं, लेकिन कुछ थर्ड पार्टी ऐसा भी है कि जो आपकी जगह है, जो आपकी जगह है वो थर्ड पार्टी को नहीं मिल रही। ये अलग रिलेशनशिप है, ये पेरेंट्स वाली रिलेशनशिप नहीं है, ये अलग वाली रिलेशनशिप है। कमिटेड, मैरिड या कोई ऑप्शन है जहां आपके पार्टनर का रिलेशनशिप रहा है, लेकिन आपके पार्टनर उस थर्ड पार्टी को वो हक नहीं दे रहे हैं, वो प्यार नहीं दे रहे हैं, वो चाहत नहीं दे रहे हैं। कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि ये पर्सन को कोई जबरदस्ती प्यार ले सके, क्योंकि इनके दिल में आपके लिए प्यार है, ऐसी एनर्जी है। तो कुछ थर्ड पार्टी बहुत तेज है जिससे आपको भी बचना है। ठीक है, ये कुछ भी कर सकता है, ये कुछ भी करा सकती है, इसके मन साहब मुझे ठीक नहीं लग रहे हैं। ठीक है, लेकिन इस पर्सन के मन में तो थर्ड पार्टी है ही, वो बात की देखी जाएगी आने वाले टाइम में, इनको डिसीजन तो लेना ही होगा जो भी हो, लेकिन आपकी जगह कोई और नहीं ले सकता उनके दिलो दिमाग में, उनकी जिंदगी में, उनके अंदर। रही ईगो की बात और फियर की बात, तो यहाँ पे फियर और फियर के बाद है ईगो। तो ये कह रहा है कि इनके मन में इतना डर हो गया है, ठीक है, इतना डर हो गया है कि ईगो को, इनके ईगो को क्रश भी कर रहा है। ठीक है, और ईगो जब क्रश हो रहा है तो ये पर्सन कह रहे हैं don't ignore me, give me a chance, मैं तुम्हारे साथ मिलना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ। तो सेलिब्रेशन की एनर्जी है, क्योंकि आप उनके सोलमेट हो और आपके साथ तो रोमांस करना भी इन्हें अच्छा लगता है, प्यार करना भी अच्छा लगता है, उन्हें छूना यानी टच करना भी अच्छा लगता है, बाहों में लेना, हग करना, गले लगाना, ये भी अच्छा लगता है, क्योंकि कह रहे हैं कि मुझे सिर्फ तुम्हारी ज़रूरत है। तो इस एनर्जी में इस पर्सन को खोने का डर, थर्ड पार्टी से डर, किसी तरह आपको ब्लेम ना हो, टॉर्चर ना हो, किसी तरह का मतलब इनके मन में जो डर है ना, डर एक तो है थर्ड पार्टी से कि आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम्स ना हो, दूसरी एनर्जी आपके खोने का और इनके ईगो को क्रश आप कर रहे हो अपनी पॉजिटिविटी से, अपने सेल्फ लव से, अपनी सेल्फ फीलिंग से। तो थोड़ा स्ट्रेस है। ये गाना आप सुन लेना, चैनल सॉन्ग आ रहा है, जो प्यार है आपके लिए, वो चैनल मैसेज है, चैनल सॉन्ग है, आप जरूर सुन लेना। ये गले वो चाहते हैं कि उन्हें एक बार समझें, इनकी हर चीज को आप पूरा करते हो, कैसे समझाऊं। ये नौ दो ग्यारह वाली एनर्जी जो मुझे आ रही कि आपके पर्सन ने पास्ट में नौ दो नौ दो ग्यारह वाली एनर्जी में भी आए हैं, यानी कि आपसे बहुत कोशिश की है इन्होंने मूव ऑन करने की, और इस वक्त ये पर्सन कह रहे हैं अपनी किस्मत को कोस रहे हैं, और कुछ वर्ष आपके पार्टनर कर्मा भी फेस कर रहे हैं, स्ट्रेस, डिसीजन और कर्मा। तो कर्मा तो भोगेंगे ही, मैं तो भोग ही नहीं कहूंगी कि भोगेंगे ही, क्योंकि इन्होंने आपको ऐसे बीच मझधार में छोड़ा है जहां आप भी रोए हो, ठीक है, आप भी रोए हो बाबू, मैं आपकी भी बात कर रही हूँ, तो आप भी रोए हो, और आप दोनों के बीच कुछ ऐसा हुआ जहां थर्ड पार्टी आया है या आई है, और कुछ के लिए अगर कास्ट इशू है, थर्ड पार्टी कास्ट इशू है, तो यहाँ पेरेंट्स हैं। लेकिन ये आपसे कहना चाहते हैं मेरे डर को ख़त्म करो, प्यार भरी एनर्जी है, मेरे दर्द को खत्म करो, मैं प्रॉमिस करता हूँ, मैं तुम्हें विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें चाहता हूँ, गले लगाकर छूकर ये एहसास करना चाहता हूँ कि तुम मेरे हो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, चाहत है, तुमसे प्यार है, डर है, मन में बहुत तरह का इनके अंदर डर भी आ रहा है, लेकिन डर कुछ कास्ट इश्यू को लेकर या पेरेंट्स इश्यू को लेकर, थर्ड पार्टी को लेकर है, लेकिन उससे भी ज़्यादा आप उनसे दूर जा रहे हो। तो ये खुद को हर्ट तो कर ही रहे हैं, सो नहीं पा रहे हैं, लेकिन ये देखिए हो सकता है ये अगर पेरेंट्स से भी बात करें तो उनसे भी ये कह रहे हैं कि आप उनके लिए परफेक्ट हो, लेकिन इस पर्सन की एनर्जी आपसे है प्यार करने की, रोमांस करने की। तो बहुत सारे व्यूअर्स आप उन्हें चांस नहीं दे रहे हो, तो ये कहना चाहते हैं कि इस तरह मुझसे मुंह मत मोड़ा करो, तुम ही हो मंजिल माय लव। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपसे बहुत, मतलब कहा जाए ना, लगातार सोचे जा रहे हैं कि किसी तरह करके आप उन्हें एक मौका दीजिए, वो आपसे प्यार करते हैं। रहा कास्ट इशू, तो यहाँ पे कमिटमेंट मैरिज को लेकर, तो इनके मन में फियर है, लेकिन ये कह रहे हैं मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ, मैं तुम्हारे विश्वास को नहीं तोड़ूंगा। ट्रस्ट की भी एनर्जी है, और ये कह भी रहे हैं आपको, I want to touch you, hug you, I want you and I need you.
ठीक है? You are my soulmate and celebration. तो ये पर्सन कहना चाहते हैं कि तुम तो मेरे सोलमेट हो, तुम मेरा केयर पैम्पर सब कुछ करते हो, लेकिन मैं जितने जिस तरह से लॉसेस से गुजर रहा हूँ, लॉसेस बहुत तरह से होते हैं व्यूअर्स, मेंटली भी होते हैं, फैमिली से भी होते हैं, करियर से भी होते हैं, हेल्थ इशू से भी होते हैं। तो जिस तरह के ये लॉसेस से गुजर रहे हैं तो इनको ये एहसास है, ठीक है। लेकिन होता है कि कभी-कभी सच्चे प्यार की कदर जहाँ नहीं होती तो लोग समझ नहीं पाते हैं। तो कुछ व्यूअर्स अगर आप उन्हें मौका नहीं दे रहे हो, इस पर्सन को लग रहा है कि आप में एटीट्यूड ईगो आया है, तो ये कहना चाहते हैं प्लीज़ ईगो को साइड कर दो, मुझे डर लग रहा है, फियर एंड डर, डर लग रहा है। डर किस बात का? अगर आपने मुंह मोड़ लिया, उन्हें मौका नहीं दे रहे हो, तो वजह कुछ और भी हो सकती है, ठीक है। जिस वजह से मैं सो नहीं पा रहा हूँ, डिसीजन नहीं ले पा रहा हूँ, आगे बढ़ नहीं पा रहा हूँ। तो ये पर्सन स्ट्रेस और डिसीजन की वजह से कहीं ना कहीं स्टक हैं और मन में डर भी है। अब ये बीच मझधार में ये पर्सन है, ठीक है। आप उनके लिए सब कुछ हो, कुछ के लिए फैमिली, किसी के लिए थर्ड पार्टी, कुछ ना कुछ तो फियर डर में फंसे हुए हैं ये। लेकिन इस पर्सन के अंदर आपके लिए है कि किसी तरह आप उनसे कांटेक्ट कर लें, तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, ठीक है, ये वाली बात है। तो थोड़ा ये परेशान दिख रहे हैं जहां फैमिली इशू हो सकती है और कुछ के लिए व्यूअर्स आपके पार्टनर को डिप्रेशन भी हो रहा है, हेल्थ इशू भी हो रही है, कुछ लॉसेस भी हुआ है, या हेल्थ इशू की वजह से, थर्ड पार्टी की वजह से <clears throat> कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर हैं या फिर सबके पार्टनर भी हो सकते हैं, थोड़ा दर्द है उन्हें, लेकिन चाहत आपके प्यार मिलने से ये सही हो जाएंगे। तो थोड़ा परेशान ये दिख रहे हैं, ठीक है, थोड़ा डिस्टर्ब मुझे दिख रहे हैं। बट ये आप अगर इन्होंने आपको हर्ट किया है तो ये आपको कहना चाहते हैं मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हारा विश्वास जीतूंगा और तुम्हें पाकर रहूँगा। तो कुछ वर्ष चाह रहे हैं कि आप अपने पार्टनर को मौका दें, ठीक है। तो कुछ वर्ष आपके पार्टनर समझ रहे हैं कि आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, उन्हें मौका नहीं दे रहे हो, तो इनको लगा कि आप ईगो, आप में ईगो आया है, एटीट्यूड आया है, आप बदल से गए हो, लेकिन काश तुम जोर से गले लगाकर कह दो पागल मैं तो सिर्फ तुम्हारा हूँ। ये एक बार आपके पार्टनर आपसे सुनना चाहते हैं और प्यार इमोशंस बहुत भरा पड़ा है यहाँ पे, इसलिए सेलिब्रेशन की एनर्जी आई है, ठीक है।
तो रोमांस आ रहा है, प्यार आ रहा है। व्यूवर्स जी, ब्लेसिंग्स आ रही, लॉ ऑफ कर्मा की एनर्जी है और गाइडेंस की एनर्जी में है कि चैरिटी जरूर करें। जैसा आप कर्म करोगे बाबू वैसा रिजल्ट मिलेगा। तो आपके पार्टनर हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स ने ब्लॉक करके रखा है, या फिर चारों तरफ से ब्लॉक करके रखा है, या फिर आप बात ही नहीं करो, आप इजहार ही नहीं कर पा रहे हो, वो इमोशन शेयर नहीं कर पा रहे हो। तो डर किस इंसान के मन में नहीं होगा, क्योंकि you are my soulmate, give me a chance. तो कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर की हेल्थ इशू हो रही है, थर्ड पार्टी के साथ नहीं बन रही है, लेकिन चाहत प्यार बहुत ज्यादा आपके पार्टनर फील करें। सेलिब्रेशन आ रहा है, मना कर ही छोड़ेंगे। तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, आवाज देता हूँ माय लव। मुझे गाना नहीं आ रहा ये वाला, लेकिन ये चैनल मैसेज हुआ, तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, ठीक है, तो इस वजह से मैं गा दी। पूरा गाना आप सुन सकते हो। तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव। ये रोमांस वाली एनर्जी दिख रही है। ये गाना मुझे इस तरह लग रहा है कि रोमांटिक फीलिंग्स है, ठीक है, यानी कि रीयूनियन के चांसेस स्ट्रांग दिख रहे हैं, क्योंकि प्यार चाह सब कुछ बढ़ रहा है। पैशन एनर्जी है आपके लिए। थोड़ा स्ट्रेस भी है, कुछ के व्यूअर्स के पार्टनर थोड़ा सा कर्मा भी फेस कर रहे हैं। सेलिब्रेशन की एनर्जी, पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो की एनर्जी आई थी, और पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो मीन कर्क और वृश्चिक की एनर्जी थी, और लिब्रा एक्वेरियस जेमिनाई की एनर्जी थी, तुला कुंभ और मिथुन, कैप्रिकॉर्न टॉरस वर्गो, जहां मकर वृषभ और कन्या भी थे। अब टैरो से भी मैं देख लेती हूँ। तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, क्या बात है, प्यार रोमांस पूरा तैयार है आपके पार्टनर आपके तरफ आने के लिए। मैंने बोला आपके पार्टनर बिल्कुल तैयार हो रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए। न्यू विजन, नहीं मानोगे तो कोई तो रास्ता मैं ढूंढूंगा या ढूंढूंगी। देख रहे हो नहीं मैं कितना परेशान हूँ, गुस्सा उतारने का जी करता है, क्यों नहीं मुझे समझ रहे हो, गुस्सा उतार दूं तुम पर, ऐसा वो कह रहे हैं। इंटीग्रेशन, बहुत दिन के बाद ये कार्ड आया है। कैसे आप दोनों का deep connection, heart to heart conversation, soulmate वाली एनर्जी और यहाँ पे एक दूसरे के साथ मिलने वाली एनर्जी, ठीक है। मुझे बहुत सारे व्यूअर्स के रियूनियन होने वाली है। गाइडेंस को फॉलो करें, लाइफ को चेंज करें। या मेरे बहुत सारे व्यूअर्स आप कुछ गाइड वाइड करते हो यहाँ पे, बहुत सारे viewers completion, moment to moment यात्रा हो रहा है, टोटलिटी। तुम ही हो मेरी मंजिल माय लव, कोई रास्ता तो मैं निकालूँगा, मेरे दिमाग की खिचड़ी मत बनाओ। आपके पार्टनर कह रहे हैं, कल रात में खिचड़ी बनी थी, तो बोल रहे मेरे दिमाग की खिचड़ी मत बनाओ, मैं मिलूँगा तो तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। नाइन नौ नंबर है, नाइन नंबर या नौ, नाइन नौ की एनर्जी है। दिमाग की खिचड़ी मत बनाओ, मुझे मिलना है, मुझे मौका दो, मुझे चांस दो, मैं तुम्हारे बगैर खुश नहीं हूँ, इनकम्प्लीट हूँ, मुझे तुम चाहिए, तुम चाहिए, तुम चाहिए, आ रहा हूँ मैं। ओ मैंने सफल किया नहीं। गाइडेंस मेरे व्यूअर्स या फिर मेरे गाइडेंस को फॉलो कर रहे हैं, कुछ उसका भी खैर कोई बात नहीं। कुछ व्यूअर्स गाइडेंस आप ले रहे हो, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ले रहे हैं, या फिर कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आप गाइड कर रहे हो, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप गाइड भी कर रहे हो, कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी भी है, और कुछ कुछ गाइडेंस फॉलो हो कर रहे हो और कुछ गाइडेंस ले रहे हो, और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर इस रिश्ते को लेकर गाइडेंस ले रहे हैं, ठीक है। ये मैरिज कमिटमेंट को लेकर हो सकता है, फ्यूचर को लेकर हो सकता है, ठीक है। न्यू विजन, तेरा साथ तो छोड़ूँगा नहीं, चाहे कोई भी रास्ता मुझे जाना पड़े। थ्री ऑफ सोर्ड, दिल मत तोड़ो मेरा, ऐसा वो कर रहे हैं। ओ थर्ड पार्टी से भी फाइटिंग चल रही है, ये फाइट भी करने वाले हैं आपसे, थोड़ा बचिएगा। ये किसी से गाइडेंस ले रहे व्यूअर जी, ठीक है, आपके पर्सन वो इसलिए कि इनके लाइफ में इतने हडल्स क्यों आ रहे हैं, क्या कुछ चल रहा है, किसी ने कुछ कर दिया क्या, देखिए बचिएगा। यहाँ ब्लैक मैजिक की एनर्जी है, कुछ आप पर भी ब्लेम आ सकता है, ठीक है। कुछ गाइडेंस आपके पार्टनर ले रहे हैं कि थर्ड पार्टी ऐसा क्यों कर रही है या क्यों कर रहा है, या फिर आप ऐसे क्यों कर रहे हो, तो आपके पार्टनर यहाँ पे गाइडेंस लेते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर कर्मा फेस कर रहे हैं, मैंने बोला ना। <clears throat> तो यहाँ पे आपके पार्टनर को देखिए एंजाइटी हो रही है। कुछ वर्ष आपके पार्टनर कर्मा फेस करें जहाँ थर्ड पार्टी के साथ खुश बिल्कुल नहीं है। किसी प्रकार का टावर आया जो थर्ड पार्टी से रिलेटेड है, थोड़ा बच के रहिएगा क्योंकि थर्ड पार्टी की नीयत अच्छी नहीं है। गाइडेंस की बात की जाए तो कोई गुरु से, स्पिरिचुअल गुरु से, पंडित जी से कह सकते हो, जो भी आप रिलीजन के हो, आपके पार्टनर किसी भी रिलीजन के हैं, वहाँ किसी से गाइडेंस ले रहे हैं कि इनके लाइफ में ऐसी परेशानियाँ क्यों आ रही है, या किसी ने ब्लैक मैजिक किया है, या इनके लाइफ में कुछ हडल्स बार बार आ रहे जो इनमें फाइटिंग हो रही है, मनी का लॉसेस, पेंटिकल्स यानी कि करियर का और फाइनेंस का, या किसी तरह का लॉसेस चल रहा है, इवन की हेल्थ इशू भी, तो ऐसा क्यों चल रहा है। तो देखिए कभी-कभी आप पर आपके पार्टनर या थर्ड पार्टी को आप पर डाउट भी होता है कि हो सकता है कि उन्होंने अगर आपको छोड़ा है तो आप तो कुछ नहीं कर रहे हो। तो यहाँ पे कुछ वर्ष आपके पार्टनर को भी ऐसी थिंकिंग आ रही है और इस वजह से वो गाइडेंस भी ले रहे हैं, ठीक है, थर्ड पार्टी को लेकर और आपको लेकर कि इनके लाइफ में इतने परेशानियाँ क्यों आ रही है। कभी-कभी इनको लगता होगा कि उनको पाने के लिए आप कुछ तो नहीं कर रहे, स्पेल ब्लैक मैजिक तो नहीं कर रहे हो, लेकिन फिर भी आपके लिए इतना क्यों मरते हैं, क्यों आप पर इतना मरते हैं, क्यों आपके लिए इतना प्यार में पागल हैं, क्यों आपको भुला नहीं पा रहे हैं।
चाहत क्यों इतनी बढ़ती जा रही है, क्यों इतना आपको हद से ज़्यादा प्यार कर, जबकि आपने उनसे मतलब डिस्टेंस मेंटेन के रखा है, तो उनको लग रहा है आपने उनका दिल तोड़ा है, ठीक है, फिर भी आपको क्यों प्यार करते हैं, क्यों इतना चाहत है, क्यों आपसे दूर नहीं जा पा रहे हैं, क्यों आपके आपको लेकर इतना सोचना है, या मैरिज कमिटमेंट को लेकर या आपके साथ को लेकर। तो ये पर्सन के अंदर देखिए, थोड़ी सी मैं बोलूँगी कि ये एनर्जी जो है ना इनके लाइफ पे आई है, जो टावर बनकर आई है, जहाँ हो सकता है ये परेशान है और कोई रास्ता ढूंढ रहे हैं कि आप तक वो कैसे पहुंचे। लेकिन जो भी आपके पार्टनर ने अगर गाइडेंस ली है आपको लेकर, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके लिए इमोशंस में है, ठीक है, आपके लिए इमोशंस में है, लेकिन किसी तरह का इनके अंदर एटीट्यूड भी थोड़ा देखा जा रहा है। जितना एंजाइटी जितना लॉसेज है तो थोड़ा एटीट्यूड भी है। ये चाहते हैं कि आप उनसे प्यार करते हो तो आप ऑफर करें, तो आप कुछ कर नहीं पा रहे हो। लेकिन यहाँ पे देखिए मिस कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो आपके खिलाफ हैं, इसलिए आपको पहले गाइडेंस दे दी गई है कि कुछ लोगों से थर्ड पार्टी से बचना है आपको, क्योंकि उसका मंशा ठीक नहीं है, ठीक है, वो लोमड़ी है, चालाक है, किसी हद तक जा सकता है या जा सकती है। और ये गाइडेंस जो है आपके पार्टनर अगर ले भी रहे हैं तो थर्ड पार्टी को लेकर ले रहे हैं, आपको लेकर ले रहे हैं, और तब ये आगे रास्ता निकालेंगे कि क्या करना है। लेकिन आप उन्हें काफ़ी खींच रहे हो, आपका आपका प्यार का जो खिंचाव, आपकी जो एनर्जी है ना, आप अपनी तरफ उनको खींच रहे हो, तो ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं और थर्ड पार्टी से इनकी नहीं बन रही है। इनके लाइफ में किसी प्रकार का टावर आया है जो कि स्ट्रेस दे रहा है, गुस्सा दे रहा है, एंजाइटी दे रहा है, पेन दे रहा है। अब ये पर्सन उस उदासी से, परेशानी से निकलना चाहते हैं और आपको कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं। तो ये आपको प्यार ऑफर करना चाह रहे हैं, लेकिन चाहत बहुत है कि वो आप, आप उनसे बात करो, आप उनको मनाओ, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा। लेकिन यहाँ पे आपके खिलाफ साजिश भी हो रही है, मैं कह देती हूँ, कुछ गाइडेंस भी ली जा रही है, और कुछ लोग का नज़र जो है ना, थर्ड पार्टी की बात कर रही हूँ, कौन है क्या है आप जानो। यहाँ पे थर्ड पार्टी हो सकते हैं, कुछ और लोग भी हो सकते हैं जिनकी मंशा ठीक नहीं है आप दोनों के ऊपर या आपके ऊपर, ठीक है। तो थोड़ा बचना और बचाना है। और यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स थर्ड पार्टी भी हो सकती है जो आपको लेकर गाइडेंस ले रही है, ठीक है। तो देखिए जो भी थर्ड पार्टी है ना, आपको कितना भी निचोड़ दे, बर्बाद कर दे, बदनाम कर दे, भाई आपको बर्बाद कर दे, बदनाम कर दे, लेकिन उनके जो पार्टनर है, जो आपके पार्टनर हो सकता है उनके क्या है नहीं है मैं नहीं जानती, लेकिन जो भी है कमिटेड हो सकते हैं, मैरिड हो सकते हैं या फिर कोई और हो सकते हैं, ठीक है। थर्ड पार्टी की एनर्जी कोई भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे उनकी, उनको बचाना, उनके खिलाफ कुछ नहीं करना है, उनको बचाना है और आपको बदनाम करना है, आपको बर्बाद करना है। तो ये थर्ड पार्टी की नीयत है, ठीक है। लेकिन आपके पा-, पार्टनर रास्ता ढूंढ रहे हैं कि कैसे निकलूं, क्या करूं, कैसे आपको मनाऊं, कैसे आप तक पहुंचूं, क्योंकि आप तो मौका दे नहीं रही हो। और जिस तरह से आपकी एनर्जी ना मिलने से इनके लाइफ में जो टावर आया है, कहीं ना कहीं ये पर्सन अब मिलने को बिल्कुल तत्पर हैं, तड़प रहे हैं, बेचैन हो रहे हैं।
और आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन होने वाली है, कुछ लॉसेस है, एक्शन है, प्यार ऑफर है, द फुल की एनर्जी आ रहे हैं आपके पर्सन, लेकिन क्योंकि वो सो नहीं पा रहे हैं, एंजाइटी में भी हैं, ठीक है, आपको याद किया। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके तरफ, आपके पार्टनर की तरफ से गुड न्यूज आ रहा है, रीयूनियन होने वाली है। और कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा पेन में हैं, नो डाउट चाहते हैं कि आप उन्हें मना लो क्योंकि कंप्लीशन चाह रहे हैं और वो आ भी रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी ले रहे हैं और वो आपसे मिलना भी चाहते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी तरफ कॉल मैसेज आने वाला, आपके पार्टनर आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा अवेयर रहिए, सावधान रहिए, मेडिटेशन कीजिए, गॉड एंजल्स से थोड़ा सा प्रोटेक्शन लीजिए आप, ठीक है, ज़रूरी है। तो टावर से बचना है, फाइटिंग से बचना है, खुद पर वर्क करना है, ठीक है। तो ये है जी आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.